अगर आपको भी glowing skin चाहिए और वो भी बिना किसी तामझाम के, तो मैं आज आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ जिसे आप बनाकर रख सकते हो 15 डेज़ के लिए। बस आपको लगाना है डेली के डेली और देखिएगा आपकी स्किन में एक बहुत ही अलग सी शाइन, ग्लो और बहुत ही सॉफ्टनेस आ जाएगी। Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. तो ये जो होम रेमेडी है ना, सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें हमें चाहिए अपनी ही किचन से। तो सबसे पहले तो ये देखिए, एक टोमेटो और एक लिया है हमने यहाँ पे पोटैटो। स्मॉल साइज़ के ये दोनों पीसेस हम ले लेंगे। बेसिकली हमें इनका रस चाहिए होगा, तो ये जो है ना, या तो आप इनको ग्रेट कर लें या फिर कट करके आप ब्लेंड कर लें अच्छे से और इसका जूस निकाल लें। अभी ये दोनों चीज़ें जो है ना, हम यूज़ क्यों कर रहे हैं अपनी स्किन पर, क्योंकि ये जो है ना हमारी स्किन से बैक्टीरिया साफ़ करेंगे, साथ के साथ दाग धब्बे दूर होंगे, मुहासे ठीक हो जाएंगे। अगर एजिंग के साइंस आ रहे हैं स्किन पर तो उन्हें ये दूर करेंगे। स्किन जो है बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी, मुलायम हो जाएगी और मतलब मॉइस्चराइज हो जाएगी बहुत अच्छे से। स्किन पर जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है ये उसे साफ़ करने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर स्किन में पफीनेस है तो उसे ये ख़त्म कर देंगे। एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं इसमें जो फ्री रेडिकल्स से लड़ने का काम करते हैं, डेड स्किन साफ़ करते हैं, स्किन में एक टाइटनेस आती है, ए, मतलब स्किन बहुत टाइट दिखती है। अगर स्किन पर या चेहरे पर जो है ना निशान है, टैनिंग है, Pigmentation है, तो ये दोनों आलू और टमाटर का जो रस है ना, इन सारी समस्याओं को दूर करने में बहुत ही मददगार है। आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया सा इसका पेस्ट बन गया है, लेकिन अभी भी हमने इसे छान लेना है। एक नेट का या कॉटन का कपड़ा लेके आप इस तरह से इस पेस्ट को पूरे को छान लें। अब बाउल में जो जूस हमारे पास आएगा ना, इसका यूज़ करेंगे हम क्रीम बनाने के लिए और साथ में स्क्रब भी बना सकते हैं या फिर बना सकते हैं फेस पैक। तो सबसे पहले हम क्रीम बना रहे हैं, उसके लिए हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा जो जूस है ना, ये हम इसमें डाल लेंगे एक बर्तन में, क्योंकि हमें इसे पकाना है। इसमें ऐड कर लेंगे हाफ टी स्पून और चावल का आटा। चावल का आटा हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, ये हमारी स्किन में निखार लाएगा, कलर फेयर करेगा, सन टैन दूर करेगा, साथ के साथ दाग धब्बे ख़त्म करेगा, पिंपल्स हैं अगर स्किन पर, मुहासे हैं हमारे चेहरे पर तो उन्हें ख़त्म करेगा। मतलब चावल के आटे के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं ना कि गिनाना भी मुश्किल है। तो अभी ये जो है हमने पकाना है, इसे बहुत ही स्लो आंच पर रख के इसे पकाएंगे, ना तो इसे जलाना है और ना ही इसे कच्चा रखना है। मतलब बिल्कुल इसका ना एक परफेक्ट जो है टेक्सचर आना चाहिए, क्रीमी टेक्सचर इसका आ जाता है बहुत ही अच्छा सा। अभी ये देखिए जैसे जैसे इसे पकाते जाएंगे ना, ये गाढ़ा होता जाएगा। अभी ये पूरी तरह परफेक्टली ये पक चुका है। अब फ्लेम कर देंगे बंद और इसे ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसे एक बाउल में जो है ना ऐड कर लेंगे।
ये बहुत ही बढ़िया सा पेस्ट हमारे पास तैयार है। इसका हम फेस पैक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे क्रीम बनाने के लिए एक चीज़ और ऐड करनी है जो बहुत ही ज़रूरी है, जो हमारी फाइन लाइंस wrinkles को ख़त्म करेगी। अभी ये दो चम्मच मैंने फ्लैक्सीड डाल दिए हैं एक गिलास पानी में और इसे भी हम बॉयल कर लेंगे। बहुत अच्छे से आपको पता है कि जैसे बॉयल करते हैं ना हम इन फ्लैक्स सीड्स को तो ये बहुत ही अच्छा सा एक जेल बना देते हैं। तो ये जेल हमारे काम आने वाला है, इस क्रीम में ऐड करेंगे हम और देखिएगा आपकी स्किन कितनी टाइट हो जाएगी। देखते ही देखते आपकी स्किन का टेक्सचर चेंज हो जाएगा, एक ग्लो आएगा, शाइन आएगी और सॉफ्टनेस बहुत ही बढ़िया वाली आएगी। उसी तरह से ये जेल भी छान लेना है। ये देखिए, ये जो फ्लैक्स सीड्स हैं ये कपड़े में रह जाएंगे और पूरी जेल जो है हमारे बाउल में आ जाएगी। अब ये हमने ऐड करनी है अपनी इस क्रीम में। अभी ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसको प्रेस करके ना हमने जेल निकाल लेना है इसका, बहुत अच्छे से निकल जाता है और बहुत बढ़िया ये जेल होता है। आप इस जेल का अगर डायरेक्टली जो है ना यूज़ कर लेते हैं इस तरह से एज अ क्रीम या एज अ मॉइस्चराइज़र, तो भी आपकी स्किन में ये बहुत ही बढ़िया से काम करता है। ये इस तरह से आप मॉइस्चराइज़र की तरह इसे यूज़ कर सकते हो, लेकिन जब हम इसे अपनी क्रीम में ऐड करेंगे ना तो ये सोने पे सुहागा हो जाएगा, बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा हमारी स्किन पर। अभी हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा जो है ना ये मैंने इसमें ऐड कर लिया। जितनी भी चीज़ें हमने इस क्रीम में यूज़ की हैं वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। विटामिन सी जो है ना बहुत भरपूर मात्रा में है इस क्रीम में, बहुत ज़रूरी है हमारी स्किन के लिए। विटामिन ई हम इसमें ऐड कर लेंगे, मतलब जो भी हमारी स्किन को चाहिए वो हम सब जो है अपनी स्किन को प्रोवाइड करवाएंगे। यहाँ पे वन टीस्पून ले लिया हमने आलमंड ऑयल, वन टीस्पून ले लेंगे ग्लिसरीन जो हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से नरिश करेगी, स्किन में ड्राइनेस नहीं आने देगी। विंटर्स में भी आप ये इस क्रीम को बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो, देखिएगा आपको बिल्कुल भी ड्राइनेस फील नहीं होगी। अभी ये जो है ना वन टीस्पून मैंने इसमें डाल दिया एलोवेरा जेल और विटामिन ई का कैप्सूल जो है दो हमने इसमें ऐड कर देने हैं। तो ये बनी है बिल्कुल परफेक्ट क्रीम। इसको आप 15 डेज़ के लिए स्टोर करके रख सकते हो। आपने रेफ्रिजरेटर में रख लेना है इसे, जब भी यूज़ करते हो निकाला और फिर से रख दिया। 15 से 20 दिन बड़े आराम से आप इसे यूज़ कर सकते हो। कोई भी कंटेनर लें, ग्लास का हो, प्लास्टिक का हो, चलेगा। रात को अगर सोते वक्त आप फेस वॉश करके भी इसे अप्लाई करके सोते हैं ना तो आप देखिएगा रिजल्ट्स बहुत ही अमेजिंग मिलने वाले हैं। तो ये बहुत ही प्यारी सी क्रीम हमारी तैयार होगी। जैसा इसका पिंक कलर है ना वैसे ही आपकी स्किन का भी कलर करने वाली है ये। ये जो मटेरियल बच गया था इसका हम बना सकते हैं स्क्रब या फिर बना सकते हैं फेस पैक। इन दोनों चीज़ों को इकट्ठा कर लेंगे। अब लेंगे यहाँ पे ओट्स। अगर तो आपने स्क्रब बनाना है तो आपने जो ओट्स है ना वो आपने डायरेक्टली इसमें ऐड कर देने हैं। लेकिन यहाँ पे मैं पाउडर ऐड कर रही हूँ, मतलब पाउडर मैंने इसमें यूज़ किया है, तो पाउडर यूज़ करेंगे तो ये बन जाएगा एक फेस पैक। तो एज अ फेस पैक हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने चेहरे पर। अच्छे से फेस वॉश कर लें या फिर आप क्लींस भी कर सकते हो। कच्चे दूध से आपने फेस जो है ना अच्छे से साफ़ कर लेना। उसके बाद कोई भी ब्रश लेकर आप अच्छे से अप्लाई कर लें ये पेस्ट, या फिर हाथों से अपनी फिंगर्स की हेल्प से इसे अप्लाई करें फेस पर हल्के हल्के मसाज करते हुए। एक्ने के लिए, मुहासों की समस्या कम करने के लिए ओट्स बेहद फ़ायदेमंद है। इससे स्किन में निखार भी आता है, दाग धब्बे भी कम होते हैं, झुर्रियाँ हैं, बढ़ती उम्र के साइंस हैं तो उनसे भी बचाव होगा। अगर स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, बहुत ज़्यादा डल है, बुझी बुझी सी लगती है, तो ये पेस्ट जो है ना ओट्स का ये पेस्ट आप अप्लाई करके देखिएगा, एक से दो एप्लीकेशन में ही आपको डिफरेंस नज़र आएगा। अभी ये देखिए मैंने सबसे पहले तो ब्रश से ये अप्लाई कर लिया और अब मैं मसाज कर रही हूँ फिंगर्स की हेल्प से। जितने भी आपको जो है ना अपने फेशियल के स्टेप्स आते हैं वो आपने अच्छे से फॉलो कर लेने हैं। अपनी आंखों के आसपास भी हल्के हल्के हाथों से मसाज कर लें, क्योंकि इसमें आलू का रस है, टमाटर का रस है, अगर डार्क सर्कल्स हैं ना आपकी आंखों के आसपास तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इस तरह से आपने फिंगर्स की हेल्प से धीरे धीरे जो है ना मसाज करनी है और ये जो प्रोडक्ट है ये पूरा पेनिट्रेट करना है अपनी स्किन के अंदर। बहुत ही स्मूथ हो जाएगी स्किन और साथ के साथ जो भी आपकी स्किन पे दाग धब्बे हैं ना, Pigmentation है, किसी भी तरह के डार्क सर्कल्स हैं, वो सारे धीरे धीरे जो है ना आपको फेड नज़र आने लगेंगे। 15 से 20 मिनट्स में ये पैक जो है ना ड्राई होने लगता है। बस इसको पूरा ड्राई नहीं होने देना है। बेड टॉवल लेकर इसे साफ़ कर लें, उसके बाद फेस वॉश कर लें और ये क्रीम फिर आपने अप्लाई करनी है कि ड्राइनेस ना आए स्किन के ऊपर। तो रात को सोते समय जो है आपने ये काम ज़रूर करना है, फेस वॉश करें अच्छे से और ये क्रीम जो है ना इस तरह से अप्लाई कर लें। हल्की हल्की जो है आपने मसाज भी कर लेनी है, आंखों के आसपास भी बहुत अच्छे से ये क्रीम लगा लेनी है। आंखों के आसपास जो भी wrinkles वगैरह हैं वो भी आपके ख़त्म हो जाएंगे। बस इसी तरह से ये क्रीम लगा के आपने सो जाना है। मॉर्निंग में उठ के ही फेस वॉश करना है। दिन में भी ये क्रीम आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे नॉर्मली हम क्रीम जो है मार्केट की क्रीम यूज़ करते हैं ना, आप ये क्रीम यूज़ करके देखिएगा। हाथों में, पैरों में, अपनी बाजुओं में, मतलब पूरी बॉडी पे आप ये क्रीम यूज़ कर सकते हो। तो बनाकर देखिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए take care and good bye.